दिल्ली के तिहाड़ जेल का जेलर दीपक शर्मा एक बार फिर से विवादों में आ गए हैं। Elvis yadav के समर्थन से लेकर बर्थडे पार्टी में पिस्टल लहराने तक दीपक शर्मा का विवादों से पुराना नाता है। दीपक शर्मा के बारे में पूरी बातें आज के इस वीडियो में मैं आपसे बताऊंगा। नमस्कार, आप देख रहे हैं BDF NEWS। दिल्ली के मंडोली जेल के पूर्व सहायक अधीक्षक दीपक शर्मा का विवादों से बहुत पुराना नाता रहा है। दीपक शर्मा मंडोली जेल में अधीक्षक होने के साथ ही बॉडी बिल्डर और सोशल मीडिया में इन्फ्लुएंसर हैं। उनका प्रोटीन सप्लीमेंट का एक बड़ा काम बताया जाता है। दीपक शर्मा की पहली बार हथियार लहराते हुए वीडियो इंटरनेट पर प्रसारित नहीं हुई है। वह इंस्टाग्राम पर अक्सर वाबर्ती हथियारों के साथ और वीडियो अपलोड करते रहते हैं, लेकिन जेल प्रशासन ने कभी कोई कार्रवाई नहीं की। इस बार उन्हें जन्मदिन पार्टी में रिवॉल्वर लहराना भारी पड़ गया। दीपक शर्मा पूछताछ के नाम से इंस्टाग्राम पर एक कार्यक्रम चलाते हैं। इस कार्यक्रम में उन्होंने वर्दी में सांसद, पुलिस अधिकारियों समेत कई बड़े-बड़े लोगों का इंटरव्यू किया है। वो लोकसभा चुनाव में एक पार्टी के लिए खुलकर वोट भी मांग चुके हैं। उनके पास मर्सिडीज बेंज समेत कई कारें हैं। लोग अक्सर सवाल उठाते थे कि आखिर एक सरकारी अधिकारी इस तरह से वर्दी में वीडियो बनाने के साथ कारोबार कैसे कर सकता है, लेकिन दीपक शर्मा ने जेल में अपना दबदबा बनाकर रखा था। उन पर लगने वाले आरोप पर कभी कार्रवाई नहीं हुई। अभी हाल ही में दीपक शर्मा ने मधु विहार थाने में हरियाणा के चर्चित महिला पहलवान रौनक गुलिया और उनके पति अंकित गुलिया पर इक्यावन लाख रुपए के धोखाधड़ी का मामला दर्ज करवाया था। आरोप लगाया था कि हेल्थ सप्लीमेंट के कारोबार में निवेश पर मुनाफा होने और सप्लीमेंट का ब्रांड एम्बेसडर बनाने का झांसा देकर उनसे रकम ऐंठी गई। सहायक अधीक्षक दीपक शर्मा पर ठगी के मामले में मंडोली जेल में बंद सुकेश चंद्रशेखर पत्र लिखकर कई गंभीर आरोप लगा चुका है। आरोप लगा था कि अधिकारी ने उससे जेल में प्रोटेक्शन मनी के पाँच लाख रुपए वसूले थे। इसके साथ ही अधिकारी ने बॉलीवुड फिल्मों में काम करने की डिमांड की थी। इसके लिए वो उस पर लगातार दबाव बना रहा था। इसके अलावा तीस लाख रुपए बॉडी बिल्डिंग के लिए लिए थे। सुकेश ने यहां तक आरोप लगाया कि जेल के अंदर सीसीटीवी फुटेज दीपक शर्मा लीक करता है। टीवी सीरियल बिग बॉस के विजेता और यूट्यूबर Elvis yadav को जब नोएडा पुलिस ने इसी साल की शुरुआत में रेव पार्टियों में सांपों के जहर को नशे के रूप में इस्तेमाल करने के मामले में गिरफ्तार किया था। इस मामले में शिकायतकर्ता पीपल फॉर एनिमल्स के अफसर गौरव गुप्ता है। उन्होंने आरोप लगाया था कि जिस वक्त एल्विश को गौतम बुद्ध नगर की जेल में बंद किया गया, तब मंडोली जेल के सहायक अधीक्षक उनसे मिलने के लिए गौतम बुद्ध नगर की जेल गए थे। इंस्टाग्राम पर पोस्ट भी किया था कि वो एल्विश के साथ खड़े हैं। सवाल उठाया गया था कि एल्विश को सजा के तौर पर जेल भेजा गया और मंडोली जेल के अधीक्षक उसकी तरफदारी कर रहे थे। इससे आरोपितों के हौसले बुलंद होते हैं कि इस तरह के अफसर के रहते जेल में उनका जीवन अच्छा गुजरेगा। साल दो हज़ार नौ में दीपक शर्मा पुलिस में भर्ती हुए थे। उन्होंने दो हज़ार चौदह में बॉडी बिल्डिंग प्रतियोगिता में भाग लिया था। उन्हें राष्ट्रीय स्तर पर बॉडी बिल्डिंग प्रतियोगिता में गोल्ड मेडल मिला था। देश के चर्चित निर्भया कांड के दोषियों को फांसी भी दिलवा चुके हैं, लेकिन अब वही दीपक शर्मा एक बार फिर से नए विवादों में आ चुके हैं।